Good morning student. I hope आपको फर्स्ट वीडियो में जो बुक की थ्योरी है वो अच्छे से समझ में आ गई होगी। फर्स्ट वीडियो में हमने जो है टोटल बुक की थ्योरी जो फर्स्ट चैप्टर की थी वो एक्सप्लेन की थी। और वैसे तो अकाउंटिंग में बहुत कुछ है बताने के लिए, लेकिन वीडियो में सब चीज़ें आपको नहीं बताई जा सकती क्योंकि लिमिटेड टाइम होता है इसमें हमारे पास। इसलिए जितनी बुक की थ्योरी थी फर्स्ट चैप्टर की वो मैं आपको क्लियर कर चुका। और आज हम जो स्टार्ट करने वाले हैं वो आपका चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है basic accounting terms. Basic accounting terms है क्या हमारे पास? ये अकाउंटिंग टर्म्स हैं हमारे पास कि अकाउंटिंग करते वक्त आपको किन किन वर्डों का सामना करना पड़ेगा, कौन कौन से में शब्द हैं जिन्हें हमें समझना बहुत ही ज़रूरी है। यानी कि एक बिजनेस ट्रांजैक्शन करते वक्त कौन कौन से वर्डों का यूज़ यहाँ पे किया जाएगा, यही हमारे पास अकाउंटिंग टर्म्स है। वैसे तो बहुत सारे वर्ड हैं, लेकिन यहाँ पे जो बेसिक हैं जिनका आपको यूज़ करना ही है, वे वर्ड यहाँ पे आपको बताए गए हैं। जैसे आपके सामने बहुत सारे वर्ड हैं, जैसे business transactions, capital, account, drawings, और ये भी बहुत सारे वर्ड आपके पास यहाँ पे लिखे हुए हैं। इसी तरह से और भी इधर लॉसेज, परचेज, परचेज रिटर्न, ये पूरी लिस्ट मैंने आपके सामने यहाँ पे लिख के दिखाई। ये सारे वर्ड हमें यहाँ पे समझने बहुत ही ज़रूरी है। और अगर आपको थ्योरी में कोई भी प्रॉब्लम आती है बेटा, तो आप मुझे कांटेक्ट करके पर्सनली या व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं इवनिंग में चार से पाँच, ठीक है ना। तो कोई भी क्वेरी है अगर अकाउंटेंसी से रिलेटेड, तो आप मुझे जो है इस मोबाइल नंबर पे कांटेक्ट करके मालूम कर सकते हैं। चलिए, तो हम अपने जो बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स है, फर्स्ट अकाउंटिंग टर्म्स है हमारे पास बिजनेस ट्रांजैक्शन, स्टार्ट करते हैं हम। आइए, तो जैसे इसमें हमारे पास फर्स्ट था बिजनेस ट्रांजैक्शंस, तो सबसे पहले अकाउंटिंग करते वक्त हमें अकाउंटिंग किस चीज़ की किस चीज़ की करनी पड़ेगी, बिजनेस ट्रांजैक्शंस। यानी कि अगर कोई व्यापारी कोई व्यापार करता है तो यानी कि उसे बिजनेस में लेन देन करना पड़ेगा, माल खरीदना पड़ेगा, बेचना पड़ेगा। तो माल खरीदना, बेचना, पेमेंट करना, रिसीव करना, इसे सबको हम कहते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शंस। तो बिजनेस ट्रांजैक्शंस के बारे में देखिए क्या कहा, it is an agreement between two parties involving transfer और एक्सचेंज ऑफ गुड्स और सर्विस। जरूरी नहीं है कि बिजनेस में गुड्स का ही एक्सचेंज किया जाए, हम माल को ही खरीदें या बेचें, हम सर्विस भी खरीद या बेच सकते हैं। जैसे अगर आपके घर का फ्रिज ख़राब होता है, टीवी ख़राब होता है, तो मैकेनिक आपको कोई सामान नहीं देने का आगे, वो आपको अपनी सर्विस देगा, बदले में आप उसे पैसे दोगे, तो ये भी बिजनेस है। टीचर अगर आपको पढ़ाता है तो वो बदले में आपको कोई भी सामान नहीं बेचता, वो आपको सर्विस देता है। तो इसलिए यहाँ पे दोनों वर्डों का यूज़ हुआ, गुड्स और सर्विस। एग्जाम्पल भी लिखा हुआ, sale purchase of goods and service, है ना, receipt from debtors, payment to creditor.
मान लो डेटर कौन होते हैं? देनदार, जो हमें पैसा देंगे। तो अगर हमें देनदार से हम पैसा रिसीव करते हैं या पेमेंट टू क्रेडिटर, क्रेडिटर में लोग होते हैं जो पैसा लेंगे, लेनदार जो हमारे घर पे बोलेंगे ला भाई हमें पैसे दे हमारा आगे, तो पैसा लेने वाला होता है क्रेडिटर लेनदार और पैसा देने वाला होता है डेटर देनदार यानी कि। तो थ्योरी में एक बार दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, it is an agreement between two parties. Agreement होना बहुत ही ज़रूरी है, it is necessary, क्योंकि बिजनेस ट्रांजैक्शन करने के लिए एग्रीमेंट कंपलसरी है। अगर मैं किसी दुकानदार के पास जाके बोल दूँ भाई मुझे जो है दस टीवी चाहिए, है ना, और बस कहने उसे कह के और बस अपने घर पर आ गया, तो ये हमारे बीच में एग्रीमेंट नहीं हुआ, तो ये बिजनेस ट्रांजैक्शंस नहीं होगी। एग्रीमेंट का मतलब है कि अगर मैं दुकानदार के पास टीवी खरीदने के लिए गया तो दुकानदार टीवी बेचने के लिए एग्री हुआ होगा, हमने उसे कुछ एडवांस पेमेंट किया होगा, है ना, घर का अपना एड्रेस दिया होगा, पूरा एक तरह से सिस्टम है ये, पूरा का पूरा प्रोसीजर जो फॉलो किया जाता है। तो it is an agreement between two parties involving transfer of और exchange of goods and service. Goods और सर्विस का एक्सचेंज होना चाहिए तभी तो बिजनेस होगा, अदरवाइज आप गुड्स और सर्विस नहीं दोगे तो बिजनेस फिर कहाँ से होगा। तो यानी कि अकाउंटिंग में अकाउंटेंसी करते वक्त हमें बिजनेस ट्रांजैक्शंस होना ज़रूरी है। माल या सेवा यानी कि गुड्स और सर्विस खरीदी या बेची गई हो, कहीं से पैसा मिला हो, किसी को पेमेंट दिया हो आपने, ये सब लेन देन हुआ हो, तो वो आपकी बिजनेस ट्रांजैक्शंस होगी। I hope आपको ये वाला पॉइंट क्लियर होगा। चलिए सेकंड पॉइंट हमारे पास कैपिटल। अब कैपिटल हम किसे बोलते हैं? अब देखो अगर हमें कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना, मान लो अगर मुझे एक दुकान खोलनी है अपनी, मुझे कोई भी बिजनेस करना, नया काम करना, तो मुझे क्या लगाना पड़ेगा? पैसा लगाना पड़ेगा, है ना। ज़रूरी नहीं है कि नया बिजनेस करने के लिए पैसा ही लगाना पड़े। मान लो अगर मैं और मेरा फ्रेंड मिलकर कोई बिजनेस करना चाह रहे, मेरा फ्रेंड कह रहा देख भाई मेरे पास टाइम नहीं है लेकिन मेरे पास पैसा है, मैंने उससे कहा मेरे पास पैसा नहीं है टाइम है, तो वो कह रहा मुझे कि ठीक है मैं पैसा लगाता हूँ, तू अपना टाइम दीजिए, मैं नहीं दुकान पे आऊँगा, तुझे आना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है भाई, तो फिफ्टी फिफ्टी की पार्टनरशिप हो गई। तो कैपिटल का मतलब होता है कि या तो आपने कोई एसेट्स लगाई हो, संपत्ति लगाई हो यानी पैसा लगाया हो, या आपने अपनी कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लगाई हो, अपना मान लो आपके अंदर कोई हुनर है तो आपने कहा भाई मैं तो पैसे नहीं पैसे नहीं लगा पाऊँगा लेकिन मैं यहाँ पे काम करूँगा पूरा, तो यानी कि कोई पैसा लगा रहा है ना, कोई अपनी सर्विस दे रहा, तो पार्टनर तो वो भी बनेगा। तो देखो कैपिटल कहाँ, capital is the amount invested in an enterprise by the proprietor. Proprietor होता है मालिक, यानी कि कैपिटल एक वो रकम है जो कि मालिक द्वारा एंटरप्राइज यानी कि बिजनेस में लगाई जाती है। It may be in the form of money और एसेट्स, ये मनी की फॉर्म में भी हो सकती है और एसेट्स मतलब संपत्ति की फॉर्म में भी हो सकती है। मान लो मुझे कोई दुकान दुकान बनानी, लेकिन मेरे पास ज़मीन नहीं है। मेरा फ्रेंड कह रहा है कि यार ज़मीन मेरी है, बस तू ऊपर ऊपर बना लिया दुकान। मैंने कहा ठीक है भाई। तो यानी कि उसने एसेट्स लगा दिया। एक फ्रेंड कह रहा चल मैं पैसा दे रहा तुझे, मैंने कहा चलो भाई ठीक है तू पैसा दे दे। तो यानी कि it may be in the form of money और एसेट्स, यानी कि ये मनी की फॉर्म में भी हो सकती है, एसेट्स के फॉर्म में भी। हैविंग मॉनेटरी वैल्यू, लेकिन आप किसी भी फॉर्म में लगाओ उसकी मॉनेटरी वैल्यू होनी चाहिए, यानी कि उसकी कोई ना कोई पैसे के फॉर्म में, मनी के फॉर्म में उसकी कोई ना कोई वैल्यू होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने कोई चीज़ लगा दी और उसकी मनी में कोई वैल्यू है ही नहीं, तो वो कैपिटल नहीं होगी। It is liability of the business, यानी कि जब भी मैं कोई पैसा बिजनेस में लगाऊंगा, देखो पहले आपको यहाँ पे ये बात समझनी ज़रूरी है कि हम जो अकाउंटिंग कर रहे हैं वो मालिक की नहीं कर रहे, मालिक अलग होता है, हम अकाउंटिंग कर रहे हैं बिजनेस की, मालिक तो अलग है, मालिक तो आते रहते हैं जाते रहते हैं, है ना। मालिक तो आज पता लगा मर गया तो कल को फिर उसका बेटा मालिक बन गया, तो मालिक तो आ रहे जा रहे हैं। हमें मालिक की नहीं करनी अकाउंटिंग, हमें करनी उसके बिजनेस की। बिजनेस में क्या माल खरीदा जा रहा, बिजनेस में क्या माल बेचा जा रहा, बिजनेस से आप किसे पेमेंट कर रहे, बिजनेस में कितना पैसा आया। तो जब हम बिजनेस में पैसा लगाएंगे तो एक तरह से आप बिजनेस को एक इंसान मान लो, एज्यूम कर लो कि वो कोई इंसान है और मैंने अपना पैसा किसी इंसान को दिया कि ले भाई, तो अब बताओ कि वो जो इंसान है उसकी ये रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है या नहीं बनती है कि वो मेरा पैसा मुझे वापस लौटाए? बिल्कुल बनेगी जी। तो इसी तरह से ये कह रहा कि it is liability of the business, कि बिजनेस की ये क्या है, लायबिलिटी है, उत्तरदायित्व है टूवर्ड्स द प्रोपराइटर, यानी कि मालिक के प्रति बिजनेस की क्या है, जिम्मेदारी है कि वो मालिक का पैसा लौटाएगा। इसलिए ध्यान रखना, यहाँ पे समझने वाली बात है कि कैपिटल क्या होती है, कैपिटल होती है लायबिलिटीज़। ये हमें पॉइंट नोट करने वाला है कि कैपिटल क्या होती है, लायबिलिटी होती है। It increase with further investment, यानी कि अगर आप पैसा बिजनेस में और लगाओगे तो ये बढ़ेगा। अरे भाई सिंपल सी बात है, मान लो मैंने बिजनेस में पाँच लाख रुपए लगा रखे थे, अब मैं एक लाख रुपए और वहाँ पे लगाना चाह रहा तो पाँच और एक छः लाख हो गए मेरे। तो जितना पैसा आप लगाओगे ये बढ़ेगा, या अगर आपको प्रॉफिट होगा तो भी बढ़ेगा, है ना। और अगर आप इसे विदड्रॉ कर लोगे, निकाल लोगे, तो फिर ये घटेगा, या बिजनेस में अगर नुकसान होगा तो भी घटेगा। तो ये बात अपना ध्यान रखना कि कब ये घटता है कब ये बढ़ता है। अच्छा नेक्स्ट देखो फिर क्या है, ड्राइंग्स। ड्राइंग्स हम बोलते हैं पैसा निकालने को, यानी कि जो आपने यहाँ पे विदड्रॉ पढ़ा यही वर्ड है ड्राइंग्स यहाँ पे। तो it is the amount withdrawn और goods taken by the proprietor, यानी कि अगर बिजनेस से मालिक कोई पैसा घर खर्च के लिए निकालता है, ड्राइंग्स का वैसे तो सही मायने में ड्राइंग्स होता है पर्सनल एक्सपेंस, ठीक है ना, व्यक्तिगत खर्चा। तो अगर मालिक अपना पर्सनल एक्सपेंस, मान लो दुकान है हमारी, मान लो घर के सामान की दुकान है और मैं अपना घर का सामान भी अपनी दुकान से लाता हूँ, तो मैंने अपनी दुकान से क्या लिया, गुड्स ले लिया, माल ले लिया, या गले से पैसे ले आया निकाल के, तो ये ड्राइंग्स की फॉर्म होती है सब। तो it is the amount withdrawn और goods taken by the proprietor. मालिक जो भी पैसा या सामान या माल कह लो बिजनेस से निकाल लेगा वो ड्राइंग्स की कैटेगरी में आएगा। Goods so taken by the proprietor are valued at cost और ड्राइंग रिड्यूस द कैपिटल, ये पॉइंट ऊपर भी आ गया था। जो गुड्स है जो मालिक अपने पर्सनल यूज़ के लिए निकालेगा वो हमेशा हम कॉस्ट पे लेस करेंगे। अब ये क्या बात हुई जी, कॉस्ट पे लेस करना। देखो मान लो आप एक सिंपल सी बात ले लो, एक पेंसिल है, एक पेन है पाँच रुपये का, हम उस पेन को कस्टमर को जो है आठ रुपये का बताते हैं। अब घर से जो है बच्चा आ गया हमारा, कह रहा पापा पेन चाहिए, तो उसे मैं पेन जो मैंने उसे निकाल के दिया तो मेरा तो नुकसान पाँच का ही हुआ ना, आठ रुपये का तो नहीं हुआ ना नुकसान मेरा, भाई मेरा तो पाँच का था, पाँच का सामान घर पे चला गया। तो हमेशा जो भी माल या पैसा मालिक घर खर्च के लिए निकालेगा, गुड्स अगर निकाल लेगा, माल निकाल लेगा, तो उसका वैल्यूएशन हमेशा कॉस्ट पे होता है, सेल वैल्यू पे नहीं। जितने का हम कस्टमर को बताएंगे उससे हमारा कोई वो नहीं है, मतलब जितनी उसकी कॉस्ट होगी वो हम यहाँ पे लिखेंगे। और ड्राइंग से देखो कैपिटल क्या है, रिड्यूस होती है, ये बात यहाँ भी आई थी, है ना। देखो डिक्रीज when it's withdraw, तो सेम पॉइंट है। चलिए नेक्स्ट आता है हमारे पास लाइबिलिटीज। लाइबिलिटीज का मीनिंग होता है रेस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी। देखिए पढ़ के क्या कहा, liability means amount owed by the business. O W E D word दे रखा, ओड का मतलब होता है पैसा उधार देना भी होता है और पैसा उधार लेना भी होता है, ओ करना। तो लाइब-, लाइबिलिटीज का मतलब है, लाइबिलिटीज का मतलब है, लाइबिलिटीज का मतलब होगा कि बिजनेस ने जो पैसा उधार लिया हुआ वो होती है लाइबिलिटीज। अभी मैंने बताया था ना, देखो कैपिटल को भी क्या बताया गया यहाँ पे, लाइबिलिटीज बताया गया, क्योंकि मालिक देखो बिजनेस ने मालिक से पैसा लिया, मालिक ने लगाया ना बिजनेस में, तो बिजनेस ने मालिक से पैसा उधार लिया, तो कैपिटल भी क्या है बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से लाइबिलिटीज है। मान लो हमने अपनी दुकान के नाम से बैंक से लोन लिया, तो बैंक लोन भी हमें चुकाना पड़ेगा नहीं पड़ेगा, तो बैंक लोन भी क्या है हमारे लिए लाइबिलिटीज है। Liability towards the owner of the business is termed as internal liability, यानी कि मालिक जो पैसा बिजनेस में लगाएगा तो बिजनेस को वो पैसा देना पड़ेगा, वो तो होती है इंटरनल। और जो पैसा हमारा बिजनेस, हम बिजनेस के थ्रू बाहर वालों से लेंगे उसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल लाइबिलिटीज। तो देखो यहाँ पे लाइबिलिटीज के दो टाइप हो गए, इंटरनल और एक्सटर्नल। इंटरनल तो वो है कि मालिकों ने पैसा लगा रखा, तो बिजनेस का यह फर्ज है कि मालिक का पैसा वो लौटाना, तो वो तो हो गई हमारी इंटरनल। और बिजनेस में हम और भी बहुत सारे लोगों से पैसा उधार लेते हैं, बैंक से उधार ले लिया, फ्रेंड से उधार ले लिया, है ना, अपने रि-, अपने क्या नाम रिश्तेदारों से ले लिया उधार, तो वो पैसा भी तो वापस करना पड़ेगा, तो वो होता है एक्सटर्नल लाइबिलिटीज। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं, चलो एक्सटर्नल लायबिलिटीज़ दो तरह की बता रखी इसने हमें, नॉन करंट और करंट। बड़ा आसान है, यानी कि जो पैसा हमें बाहर के लोगों को देना उसके दो टाइप होंगे, एक तो नॉन करंट होगा और एक करंट होगा। नॉन करंट का तो मतलब होगा कि जो हमें एक साल के बाद देना, बारह महीने के बाद जो पैसा देना उसे हम बोलते हैं नॉन करंट लायबिलिटीज़। ध्यान रखना भाई, बारह महीने के बाद जो पैसा देना उसे हम कहते हैं नॉन करंट। इसका एक और नाम है, इसे हम लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज़ भी कह सकते हैं, इसे हम लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज़ भी कह सकते हैं। इसका दूसरा नाम है नॉन करंट लायबिलिटीज़। और एक होती है करंट, यानी कि जो पैसा हमें बारह महीने के अंदर देना, विद इन ट्वेल्व मंथ, देखो लिखा हूँ यहाँ पे विद इन ट्वेल्व मंथ, ठीक है ना। तो जो महीने, जो पैसा बारह महीने के अंदर देना वो तो करंट हो गया, और जो पैसा बारह महीने के बाद देना पड़ेगा वो नॉन करंट हो गया। इसके मैंने एक और नाम बताया, नॉन करंट तो होता है एल टी लॉन्ग टर्म, और करंट लायबिलिटी जो होता है एस टी शॉर्ट टर्म, यानी कि जो पैसा बारह महीने से कम, यानी कि शॉर्ट है पीरियड, तो इसलिए इसे हम शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज भी कहते हैं। और जो पैसा बारह महीने के बाद देना, यानी कि लंबा समय, उसे हम कहते हैं लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज। तो इसके ये भी जो है नाम है, अल्टरनेटिव नाम है, कभी-कभी ये भी वो आपसे पूछ लेता है। उसके बाद हम आते हैं एसेट्स। एसेट्स होती है हमारी संपत्ति, यानी कि जैसे आपके पास बाइक है, कार है, घर है अपना, है ना, ये सब आपकी क्या है, संपत्ति है। लेकिन थोड़ा सा चेंज है। देखो, अगर मेरे पास मेरा घर है, बाइक है, मेरी कार है, तो मेरे लिए एसेट्स नहीं है, संपत्ति नहीं है। आप बोल, आपके हिसाब से तो वो संपत्ति है जी, हम तो मालिक है, संपत्ति नहीं। संपत्ति एसेट्स वो होती है जो हमें कमा के देती हो बदले में। अगर कोई चीज़ आपको कमा के नहीं दे रही तो वो आपकी संपत्ति नहीं है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख वगैरह में अगर आप जाओगे टूर के लिए तो वहाँ पे जो है इनफील्ड वगैरह में लोग किराए पे देते हैं, खरीद ली और फिर टूरिस्टों में किराए पे देते हैं, तो वो उनके लिए संपत्ति है क्योंकि वो चीज़ उन्हें कमा के दे रही। आपके पास आपकी बाइक है, वो आपको कमा के दे रही, वो तो उल्टा आपसे खर्चा करा रही डेली के, कभी पेट्रोल, कभी ये, कभी वो, तो वो नहीं एसेट्स। तो देख लेते हैं एसेट्स की डेफिनेशन क्या कहा, assets are the properties owned by an entity और एंटरप्राइज, यानी कि एसेट्स जो हैं बिजनेस की वो एसेट्स है, संपत्ति है जो कि उसने ओन्ड की हुई है, अपनी खरीदी है, तो वो उसकी क्या है, एसेट्स है। They are the economic resource, देखो ये मेन लाइन है ऑफ द बिजनेस, ये बिजनेस की इकोनॉमिक रिसोर्स है। Anything which will be enable the firm to get economic benefit in the future, यानी कि जो भी चीज़ हमें फ्यूचर में बेनिफिट देगी वो हमारे लिए क्या है, एसेट्स है। फ्यूचर बेनिफिट अगर नहीं है तो वो एसेट्स नहीं है। तो सिंपल सी बात है, assets are the properties owned by an entity. Entity बेटा बिजनेस को बोलते हैं, कभी आप सोचो जी क्या वर्ड है ये, बेसिक अकाउंटिंग टर्म जो आपका चैप्टर चल रहा है ना, उसमें केवल आपको जो मेन मेन वर्ड है वो देखो दिए हुए, लेकिन अब भी आपके सामने देखो बहुत सारे कॉमर्शियल वर्ड आ रहे हैं, कॉमर्स है ना।
स्टार्टिंग में थ्योरी चलेगी, पका देगी आपको। न्यूमेरिकल जब चलेंगे बहुत अच्छी है कॉमर्स, बहुत लेंथी है कॉमर्स। तो यानी कि जिस चीज़ से हमें इकोनॉमिक बेनिफिट मिल रही है फ्यूचर में, वो हमारे लिए क्या होगी, एसेट्स होगी। उसके बाद रिसिप्ट, रिसिप्ट का मीनिंग होता है मिलना, प्राप्त होना। तो देखो receipt is the amount received for selling assets, goods और सर्विस। बिजनेस में आपने कोई भी चीज़ बेची, कोई भी चीज़, कहीं से भी पैसा आया, अपने स्कूटर बेच दिया, अपना सामान बेच दिया, किसी की चीज़ ठीक करेगा आगे, सर्विस देगा किसी को, बदले में आपको जो पैसा मिलेगा वो सब आपके क्या होगी, रिसिप्ट। बड़ी आसान लैंग्वेज है। Receipt is the amount received for selling assets, assets बेची हो आपने, गुड्स बेची हो या फिर सर्विस दी हो, सिंपल है। Expenditure, expenditure is the amount spent और liability for acquiring assets, goods और सर्विस। खर्चा, एक्सपेंडिचर, वे एक्सपेंडिचर क्या है जी, एक्सपेंडिचर जो है is the amount spent और लायबिलिटी, आपने अपनी कोई लायबिलिटी पे करने में जो है पैसा खर्च किया, जैसे बिजली के बिल पे कर दिया आपने, है ना, तो कोई भी अमाउंट आपने कहीं भी स्पेंड किया हो, चाहे वो एसेट्स परचेज करने में। देखो अगर मैं पचास हज़ार की बाइक खरीद के लाया तो वो एक्सपेंडिचर हो गया। कहा इसने, एक्वायरिंग एसेट्स, एक्वायर मतलब प्राप्त करना, किसी भी संपत्ति को खरीदने में, प्राप्त करने में जो पैसा आपने दिया वो भी क्या खर्चा, माल खरीदा हो या कोई किसी से सर्विस ली हो। जैसे अगर हमने गर्मी में अपने एसी की रिपेयरिंग करवाई, बदले में मैकेनिक को पैसे दिए तो हमने उससे सर्विस ली, तो सर्विस पे पैसा खर्च करा तो वो क्या हो गया, हमारा एक्सपेंडिचर हो गया। I hope clear है, थ्योरी है ना, ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई चीज़ आपको नहीं भी समझ में आती है आप मुझे जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप पे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिर हमारे पास उसके बाद होता है गेन। गेन का मतलब होता है लाभ, फायदा। Gain is the increase in owners equity resulting from something other than the day to day earning from irregular और नॉन रिकरिंग नेचर। बहुत सारे खास खास वर्ड आगे भाई। देखो, gain is the increase in owners equity. Equity का मतलब यहाँ पे ओनर्स जो पैसा लगाता है उसे हम ओनर्स इक्विटी बोलते हैं, ध्यान रखना। इसका मतलब है जी आप कहोगे जी पैसा तो मालिक लगाता है, उसे तो हम कैपिटल कहते हैं। बिल्कुल आप इसे कैपिटल भी कह सकते हो। तो जब हमें गेन होगा, फ़ायदा होगा, अभी हमने पीछे पढ़ा था कि फ़ायदा होने से कैपिटल बढ़ेगी, नुकसान होने से कैपिटल घटेगी, तो वही तो पॉइंट कह रहा है यहाँ भी कि gain is the increase in owners equity, यानी कि गेन क्या है, गेन होने से ओनर्स की जो कैपिटल है वो बढ़ेगी। अब कैसे बढ़ेगी जी, गेन कहाँ से होगा, तो देखो नेक्स्ट में क्या होगा, resulting from something other than the day to day earning. देखो डे टू डे अर्निंग का मतलब होता है कि रोज़मर्रा जो आप पैसा कमा रहे हैं, तो रोज़मर्रा तो हम अपने बिजनेस से कमाते हैं पैसा, तो वो तो हो गया बिजनेस। और बिजनेस में जब हम रोज़मर्रा जो पैसा कमाते हैं रोज़ डे टू डे, उसे हम बोलते हैं प्रॉफिट। लेकिन ये तो गेन कह रहा, तो उसने यूँ ही कहा other than the day to day earning, यानी कि आप जो रोज़ पैसा कमा रहे हैं उसके अलावा फ्रॉम इरेगुलर, यानी कि जो आपको कभी-कभी मिलता हो, और non recurring nature. Non recurring का मीनिंग होता है जो बार-बार ना होता हो, बार-बार न होने वाला। तो गेन के बारे में कह रहा है कि भाई देखो गेन से एक तो ओनर की कैपिटल बढ़ेगी, लेकिन गेन कहाँ से होगा, वो कह रहा है जी देखो गेन जो होता है वो डे टू डे अर्निंग के अलावा जो फ़ायदा आपको बार-बार ना होता हो उससे मिलने वाला फ़ायदा गेन होता है। अब कैसे जी, मान लो हमारा रोज़ का काम है, मान लो फ्रिज का काम है हमारा, तो हम तो रोज़ रोज़ फ्रिज बेचें, लेकिन क्या हुआ कि मालिक का स्कूटर घर पर खड़ा होता ख़राब, एक ग्राहक फंस गया और वो स्कूटर हमने उसे बढ़िया दाम पे जो है दे दिया। तो देखो रोज़मर्रा का तो काम हमारा फ्रिज का है, लेकिन हमने आज क्या बेच दिया अपना स्कूटर, तो उससे जो फ़ायदा होगा वो हमारा गेन होगा, लेकिन फ्रिज बेच के जो फ़ायदा होगा वो हमारा प्रॉफिट होगा। बहुत माइनर सा डिफरेंस है गेन में और प्रॉफिट में। तो प्रॉफिट तो होता है डे टू डे अर्निंग से और गेन होता है other than day to day earning, यानी कि डे टू डे अर्निंग के अलावा जो फ़ायदा होगा वो होता है हमारा गेन। क्लियर है? लॉस, नेक्स्ट पॉइंट हमारा लॉस, इजी है लॉस, देख लेते हैं क्या कहा। Loss is excess of expense of a period over its revenue. बड़ा आसान है जी, अगर आपके एक्सपेंस आपके रिवेन्यू से ज़्यादा है, अब देखो रिवेन्यू वर्ड आ गया, आपने फर्स्ट टाइम सुना होगा, यानी कि सिंपल सी भाषा में अगर आपके खर्चे आपकी आय से ज़्यादा है, इनकम से ज़्यादा है, भाई खर्चा हो गया पचास हज़ार का, इनकम है आपकी मान लो चालीस हज़ार, तो दस हज़ार क्या हो गया आपको लॉस हो गया, है ना। It decrease the owner equity. देखो ये पॉइंट भी दोबारा बता रहा कि लॉस होने से मालिक का जो पैसा है वो घटेगा, ये बात तीसरी बार यहाँ पर रिपीट हो रही है, देखो, है ना। और इस इसलिए मैंने थ्योरी में आपको यहाँ पे लिख के दिखाई है, अदरवाइज मैं इसे यहाँ तक भी लिख सकता था, काम चल जाता मेरे यहाँ तक भी। तो देखिए इसने क्या कहा, loss is excess of expense of a period over its revenue. Revenue से ज़्यादा जो आपका खर्चा होगा वही आपका लॉस है। नेक्स्ट आता है जी हमारे पास परचेज। अब परचेज, अब देखो ये भी वर्ड है इंग्लिश में, आपको परचेज का अगर आप डिक्शनरी में देखोगे ना, परचेज मैंने खरीदना होता है, इंग्लिश में आपको मिलेगा buy, B U Y, buy, buy मैंने खरीदना है ना। सेल का मिलेगा आपको S E double L, sell, sell मैंने बेचना, लेकिन यहाँ देखो सेल की स्पेलिंग क्या है, एल ई है। कॉमर्शियल वर्ड है सारे हैं। तो चलिए परचेज पाते हैं। The term purchase is used for an account to record purchase of goods of raw material. ये गुड्स ऑफ होगा भाई, goods और रॉ मटेरियल फॉर रिसेल और for producing product which are also to be sold. Purchase हर वो चीज़ परचेज है, साफ खाने से ना कि हर वो चीज़ परचेज है जो भी आप रीसेल करने के लिए ख़रीदोगे, अदरवाइज वो परचेज नहीं है, ठीक है ना। जैसे मान लो हमारा काम जो है आटा बनाने की फैक्ट्री है, तो आटा बनाने के लिए क्या चाहिए, गेहूँ, तो गेहूँ होता है रॉ मटेरियल, है ना। तो आप उसे चाहे गुड्स कह लो, माल कह लो या कह लो कच्चा माल, रॉ मटेरियल हम बोलते हैं कच्चे माल को। तो कह रहा जी द टर्म परचेज है, जो परचेज वर्ड कब यूज़ होगी, परचेज वर्ड का हम यूज़ तब करेंगे जब आप कोई भी गुड्स, माल या कच्चा माल रीसेल करने के लिए ख़रीदोगे या कोई भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए, कोई भी प्रोडक्ट बनाने के लिए जो भी चीज़ आप खरीदोगे वो क्या होगी आपकी परचेज। और जो प्रोडक्ट आप बनाओगे which are also to be sold, जो आपको बेचना ही पड़ेगा तो ही वो परचेज होगी, अदरवाइज वो परचेज नहीं होगी। तो सिंपल सी बात है, कोई भी कच्चा माल, कोई भी माल अगर आप बेचने के लिए ख़रीद रहे या कोई भी प्रोडक्ट बनाने के लिए कोई चीज़ आप खरीद रहे तो भाई वो सब आपकी परचेज़ की कैटेगरी में आती है। और परचेज़ का मतलब दोनों परचेज से है, चाहे वो आपने नकद कैश में परचेज़ की हो या कैश है, टाइपिंग मिस्टेक हो रही है, कैश है भाई यहाँ पे, है ना, ठीक कर लेना कैश। और क्रेडिट, क्रेडिट मतलब होता है उधार, तो नकद माल खरीदो या उधार माल खरीदो, दोनों ही हमारी क्या होती है, परचेज। तो ध्यान रखना, एक फॉर्मूला यहाँ पे बन सकता है, अगर आपको मैं दिखाना चाहूँ, परचेज टीपी, टीपी बराबर होता है टोटल परचेज बराबर होती है सीपी कैश परचेज और प्लस सीपी क्रेडिट परचेज, यानी कि कैश परचेज और क्रेडिट परचेज को मिला के, दोनों को मिला के क्या बनती है, टोटल परचेज बनती है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट फिर हम ले लेते हैं अपना परचेज रिटर्न। बड़ा आसान है, परचेज यानी कि जो आपने खरीदा था, रिटर्न मतलब वापस कर दिया। तो goods return may be returned to the seller for any reason, यानी कि आपने जो भी माल सेलर से ख़रीदा था वो आपने किसी भी रीज़न से वापस कर दिया, चाहे वो डिफेक्टेड है, है ना, तो वो माल सब आपका क्या बोला जाएगा, परचेज रिटर्न। किसी भी रीज़न से पसंद ना आया हो आपको, है ना, डिफेक्टेड निकल गया, ख़राब निकल गया, लेटेस्ट नहीं है वो आइटम, तो किसी भी एंगल से अगर आपने कोई भी गुड्स अपना रिटर्न कर दिया, वो सब आपका परचेज रिटर्न की कैटेगरी में आएगा। सेल्स पर आते हैं। The term sales is associated with और यूज्ड फॉर सेल ऑफ गुड्स, ये सेल वर्ड होगा, ठीक कर लेना। These goods may be purchase for resale और manufactured by the enterprise. Sale include both cash and credit sale. भाई सिंपल है, सेल वर्ड कह रहा जी, सेल का मतलब है कोई भी सामान आपने बेच दिया हो, तो वो आपकी क्या होगी, सेल होगी, पता ही है simple. These goods may be purchase for resale और मैन्युफैक्चर्ड बाय द एंटरप्राइज। कोई भी सामान किसी ने, एंटरप्राइज ने, बिजनेस ने खरीदा हो, मैन्युफैक्चर किया हो और आप वो बेच रहे तो बस वो सेल है। और देखो सेल का मतलब भी क्या होगा, दोनों नकद बिक्री भी, कैश सेल भी और क्रेडिट सेल भी। तो यहाँ भी देखो एक फॉर्मूला बना सकते हो कि जी टोटल सेल, जो टोटल सेल होगी टी एस बराबर होगी cash sale C S plus credit sale C S. तो कुल बिक्री बराबर होती है नकद बिक्री प्लस उधार बिक्री, सिंपल है। तो I hope gain loss purchase, purchase return sale ये आपको पता लग गया होगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं फिर हमारे पास ट्रेड रिसीवेबल। किन्हें बोलते हैं हम ट्रेड रिसीवेबल? देखिए, it is the amount received for sale of goods और service rendered in the ordinary course of business. It is the amount due from the customer of the business. Trade receivable is the sum of debtor and bills receivable. तो देखिए दोबारा से ट्रेड रिसीवेबल क्या है, it is the amount receivable for sale of goods और service rendered in the ordinary course of business. यानी कि नॉर्मल जो आप अपना बिजनेस करते हो, तो बिजनेस करते वक्त अगर आपको किसी से भी कोई पैसा रिसीवेबल है, वर्ड है रिसीवेबल, रिसीव का तो मीनिंग होता है प्राप्त होना, रिसीवेबल, रिसीवेबल का मीनिंग होता है जो प्राप्त होना है, मिला नहीं अभी, मिलना बाकी है। तो बिजनेस करते वक्त आपने कोई भी माल बेचा हो, देखो सेल ऑफ गुड्स या किसी को कोई भी सर्विस दी और वहाँ से आपको जो पैसा मिलना है वो बोला जाता है ट्रेड रिसीवेबल। ट्रेड मतलब व्यापार, रिसीवेबल मतलब जो मुझे मिलना है, व्यापार करते हुए जो पैसा हमें मिलना है। तो it is the amount receivable, ये वो पैसा है जो हमें मिलना है, किसके बदले में, फॉर सेल ऑफ गुड्स, या तो हमने माल बेचा हो या फिर सर्विस रेंडर्ड की हो, सर्विस दी हो किसी को, in the ordinary course of business, business करते वक्त। अच्छा, बिजनेस करते वक्त क्यों भाई? अगर आप देखो, आप मेरा बिजनेस है मान लो फ्रिज का, है ना, फ्रिज ठीक करने का काम है, और मैं अपने रिलेटिव के यहाँ पे चला गया गाँव में घूमने, मैं कह रहे भाई हमारा फ्रिज है यार ज़रा चेक करके बताइए, और मैंने जो उनका फ्रिज वहाँ पे चेक करके बताया, तो क्या वो बिजनेस है मेरा? मैं अपने उनसे रिश्तेदारों से बोल लूँगा लाओ जी पैसे दो मेरे पाँच सौ रुपये हो गए ना, तो वो तो नहीं बोला जाएगा ना। तो इसलिए यहाँ पर वर्ड का यूज़ हुआ in the ordinary course of business, यानी कि बिजनेस करते वक्त। और ध्यान रखना, बिजनेस करते वक्त आपने देखा होगा एक जो है कुछ आपके यहाँ पे कुछ अकाउंटिंग टर्म जो है मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि उनकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है, मैं बहुत लेंथी है। जैसे यहाँ पे एक वर्ड का यूज़ हुआ बिल्स रिसीवेबल, तो इसकी वीडियो मैं आपको अलग से बना के भी दिखाऊंगा और इसका आगे चैप्टर भी है। तो इसने यहाँ पर कहा कि जो ट्रेड रिसीवेबल है इज़ द सम, मतलब टोटल है। तो देखो इसका फॉर्मूला यहाँ से बन सकता है कि जो टी एस है, सॉरी T R, trade receivable, वो इक्वल है किसके, देखो कौन है, is the sum of debtor plus bills receivable, यानी कि बी आर। देखो डेटर, डेटर कौन लोग हैं, देने वाले, जिनसे मुझे पैसा लेना है, यानी कस्टमर मेरे। कुछ कस्टमर तो ऐसे हैं कि जिन्हें हमने नकद माल बेचा, और कुछ कस्टमर ऐसे हैं जिन्हें हमने माल बेचा तो है उधार, लेकिन उन्हें जो पैसा उधार दे रखा वो बिल, बिल पे दे रखा। अब आप कहोगे जी बिल पे कैसे, तो ये मैं अभी एक्सप्लेन नहीं कर सकता, बहुत लंबा है। फिलहाल आप ये समझ लें कि जो ट्रेड रिसीवेबल है वो डेटर को और बी आर दोनों को मिला के बनता है, ठीक है ना, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट ले लेते हैं डेटर किसे बोलते हैं। देखो आगे भी बता रखा है इसमें, debtor, debtor is a person और an entity who owes amount to the enterprise against credit sale, यानी कि डेटर में लोग हैं जिन्होंने पैसा उधार लिया हुआ है या जिन्हें हमने उधार माल बेचा है, यानी कि डेटर के मीनिंग होता है देनदार, जो लोग मुझे पैसा देंगे। तो जो लोग मेरे से पैसा उधार ले गए हैं मुझे तो देंगे, या जिन लोगों को मैंने उधार माल बेचा हुआ वे भी मुझे पैसा देंगे। तो यहाँ सेम वही तो बात है कि debtor is a person, spelling ठीक कर लेना भाई यहाँ पे ना, D E B T R है। तो debtor is a person who owes amount, जिन्होंने पैसा उधार लिया to the enterprise against credit sale, जिन्हें एंटरप्राइज ने उधार माल बेचा है ना। Goods when sold to a person on credit, यानी कि जब कोई माल, जब कोई गुड्स किसी पर्सन को उधार बेस पे बेचा जाता हो, that person is called a debtor, तो वो पर्सन क्या कहलाया जाएगा, देनदार कहलाया जाएगा, देने वाला। उसके बाद है बिल्स रिसीवेबल, तो B R means a bill of exchange accepted by debtor. फिलहाल बेटा ये डेफिनेशन आप बस याद कर लें, एक्सप्लेन करना मुश्किल है, इसे मैं नेक्स्ट वीडियो में ले लूँगा, है ना। तो फिलहाल तो आप बस ध्यान रखें कि जो बिल्स रिसीवेबल, ये बी आर शॉर्ट में लिखा मैंने, bills receivable means a bill of exchange accepted by a debtor, the amount of which will be received on the specified date. यानी कि इसे आप, चलो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ, इसे आप एक तरह से ऐसा ले लो जैसे चेक होता है कि मान लो मुझे किसी से पैसा लेना, तो वो मुझे जो चेक काट के दे रहा उसने मुझे मान लो दस दिन बाद का चेक दिया काट के, है ना, तो वो एक तरह से आप उसे बिल मान लो। देखो B R means a bill accepted, B R means a bill of exchange accepted by debtor, यानी कि डेटर ने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ जी मुझे पैसा देना है, और वो मुझे कब देगा, एक स्पेसिफाइड डेट पे दे रहा। बस आप इसे एक चेक की फॉर्म में मान के चलें, हालाँकि चेक नहीं होता। कभी आप कहो जी कि सर आपने तो हमें चेक बताया, मैं बिल्कुल इसे मैं एक तरह से आपको चेक मानने के लिए कह रहा हूँ, जिससे आप समझ जाओ कि ये एक कागज़ का टुकड़ा टाइप होता है जो बिल बनता है, वो मैं आपको बाद में बता दूंगा।
तो जिस तरीके से आपके सामने पैसे लेने के वक्त ये ट्रेड रिसीवेबल है, इसी तरह पैसा देने के लिए ट्रेड पेबल है। तो देखते हैं ट्रेड पेबल हम इसे बोलते हैं। It is the amount payable for purchase of goods, यानी कि जब हम किसी से गुड्स परचेज करेंगे तो हमें उसे पैसा देना पड़ेगा। दिया नहीं अभी, देने को तो हम कहते हैं पेड, देना पड़ेगा मतलब पेबल। तो it is the amount payable, it is the amount payable for purchase of goods and service taken in the ordinary course of business, यानी कि अगर हमने किसी से कोई सर्विस ली तो मुझे बदले में पैसा देना पड़ेगा, या कहीं से अगर मैं कोई सामान खरीद के लाया तो वहाँ भी पैसा देना पड़ेगा। बिल्कुल उस ट्रेड रिसीवेबल का रिवर्स हो रहा है। यहाँ पे हम जो है माल बेच के पैसा ले रहे थे, यहाँ पे हम माल खरीद के पैसा दे रहे। यहाँ पे हम सर्विस दे रहे थे तो पैसा मिल रहा था, यहाँ पे हम सर्विस ले रहे तो पैसा हमें देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो इसने कहा कि जब भी the amount due to the seller of goods by the enterprise, trade payable is the sum of creditor and bills payable. Same वही बात है कि ट्रेड पेबल जो होते हैं हमें दो चीज़ों को मिलाकर बनते हैं, एक तो क्रेडिटर लेनदार यानी कि, और बिल्स पेबल यानी कि जो हमें बिल पे करनी। अब आप यहाँ भी बिल पे को एक तरह से मान लो चेक की तरह मान लें कि जो चेक हमें देना है, ठीक है ना। तो ट्रेड पेबल जो है सम होता है किसका, क्रेडिटर का और बिल्स पेबल का। चलो बाकी तो ये डिटेल तो आपके इन पे नेक्स्ट चैप्टर भी बने हुए हैं, ये तो नेक्स्ट चैप्टर में आपके पास आएँगे, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद है क्रेडिटर, ये कहाँ से नहीं क्रेडिटर, तो क्रेडिटर हम किसे बोलेंगे, creditor is a person to whom credit purchase of goods, यानी कि क्रेडिटर वो पर्सन होगा, यानी कि वो व्यक्ति है, to whom an enterprise owes amount, यानी कि जिससे हम पैसा उधार लेते हैं, जिससे हम उ-, जिससे हम उधार माल खरीदते हैं, जिसे हमें देना पड़ेगा, वो मेरे घर आएगा ना लेने के लिए, देना पड़ेगा, तो वो लेनदार है। तो creditor is a person to whom an enterprise owes amount, जिससे एंटरप्राइज यानी बिजनेस ने पैसा उधार लिया हो, चाहे वो क्रेडिट परचेज की फॉर्म में लिया हो, है ना। तो ये होता है हमारे पास क्रेडिटर। चलिए नेक्स्ट आते हैं फिर हमारे पास बिल्स पेबल। सेम वही है, bills payable a bill of exchange accepted by the person the amount of which will be payable on the specified date, यानी कि बिल्स पेबल एक तरह से बिल ऑफ एक्सचेंज है, एक पेपर टाइप एक टुकड़ा होता है कागज़ का, चेक की तरह होता है। अगर आप अपनी बुक में देखोगे तो आपका चैप्टर नंबर होगा ये सिक्सटीन या सेवनटीन होगा। बिल ऑफ एक्सचेंज पर पूरा एक चैप्टर है, ये मैं आपको वहाँ पे डीपली बता दूँगा, ठीक है ना। फिलहाल तो आप ये ध्यान में रखें कि बिल्स पेबल वो है जिसका पैसा मुझे एक स्पेसिफाइड डेट पे पेमेंट करना है। जैसे मान लो मुझे दो महीने बाद किसी चेक का पेमेंट करना है, ये बिल्स पेबल होगा।
डिस्काउंट तो आप लोगों के लिए वर्ड कोई नया नहीं है, डिस्काउंट तो आपने पढ़ा हुआ ही है। हम आमतौर पर दुकान में जाते हैं, सामान खरीदते हैं, डिस्काउंट है बता देते हैं। It is the reduction in the price of goods from the amount to be paid to a customer by the enterprise. यानी कि जो पैसा किसी कस्टमर को, दुकानदार को देना, एंटरप्राइज को देना, तो उस पैसे पे हम थोड़ा सा एक परसेंट रिडक्शन कर देते हैं, दो परसेंट, दस परसेंट। तो it is the reduction in the price of goods, यानी कि इसके ये जो डिस्काउंट मिलती है, गुड्स का जो प्राइस होगा उसमें से ही हमें माइनस करना पड़ेगा, या जित, जितनी अमाउंट कस्टमर को देनी उसमें से हम ये माइनस करते हैं। डिस्काउंट अलाउड में भी ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट। डिस्काउंट दो तरह से होती है, या तो कैश डिस्काउंट या ट्रेड डिस्काउंट। दोबारा समझ लो भाई कि डिस्काउंट क्या है। भाई दुकान पे मान लो हम, देखो आप समझो, अगर हम किसी शॉप पे गए तो उस शॉप के बाहर मान लो बोर्ड लगा हुआ ट्वेंटी परसेंट ऑफ। अब आप ये बताओ कि जो वो ट्वेंटी परसेंट ऑफ है वो मेरे लिए है या सबके लिए है? सबके लिए होगा, कोई भी आ जाओ कस्टमर कैसा भी आ जाओ। तो मान लो पाँच सौ रुपये की कोई जीन्स है तो वो मेरे, मुझे बोल लेगा भैया ट्वेंटी परसेंट है सबके लिए, ट्वेंटी परसेंट लेस किया और मुझे कह रहा भैया चार सौ रुपये की है। तो यानी कि डिस्काउंट क्या है, it is the reduction in the price, यानी कि उसने प्राइस में जो मैंने उससे गुड्स परचेज किया उस प्राइस में जो उसने रिड्यूस किया, तो जितना रिड्यूस किया वही तो डिस्काउंट है। अब मैं आपको ये बता रहा कि वो ट्रेड डिस्काउंट है कैश डिस्काउंट है। नेक्स्ट टॉपिक बता रहा हूँ आपको। जो 20% ऑफ सबके लिए है वो होती है ट्रेड डिस्काउंट, हिंदी में व्यापारिक छूट। ट्रेड डिस्काउंट का पर्पस दुकानदार के लिए होता है अपनी सेल को बढ़ाना, कस्टमर को अट्रैक्ट करना। कस्टमर 20% ऑफ देख के आएगा, सामान खरीदेगा। तो ट्रेड डिस्काउंट जो होती है वो सबके लिए होती है भाई, कोई आ जाओ। दूसरी बात, इसका पर्पस होता है अपनी सेल बढ़ाना। तीसरी बात, इसका पर्पस होता है कस्टमर को अट्रैक्ट करना। ठीक है, तो देखो इसने कहा भी ट्रेड डिस्काउंट के बारे में, trade discount is the reduction in the price by the seller to the purchaser to goods when they buy goods और ऑन सर्टेन वैल्यू। यानी कि जब भी कोई कस्टमर किसी सर्टेन वैल्यू को कोई भी गुड्स परचेज करेगा तो हम उसे ये डिस्काउंट दे देंगे। ये 20% वाला मैंने आपको एग्जाम्पल लेके दिखाया जिससे आप समझ जाओ। कैश डिस्काउंट बड़ा आसान है। कैश डिस्काउंट हम देंगे तब अगर हमें किसी से जल्दी पैसा निकलवाना। It is the discount allowed for timely payment of due amount, यानी कि समय पे कोई हमें भुगतान कर दे उसके लिए हम डिस्काउंट दे रहे हैं। अब कैसे देखो, एग्जाम्पल ले रहा हूँ वही वाला। मान लो मैं अपने फ्रेंड की दुकान पर गया जींस लेने के लिए, तो उसके बाहर बोर्ड लगा हुआ था ट्वेंटी परसेंट ऑफ। मुझे एक जीन्स पसंद आई पाँच सौ की, तो सिंपल सी बात है ट्वेंटी तो पाँच सौ का ट्वेंटी परसेंट निकाल लो आप, कितना आएगा हंड्रेड रुपीज़। तो वह जीन्स मुझे बता रहा चार सौ की।
मन्ने का ले लिए भाई परसों को पैसे अपने चार सौ रुपये। अब उसके तो पैसे फंस गए नहीं फंस गए मेरे पे, तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए। बेटा ये जीन्स का तो मैंने एग्जाम्पल लिया, होलसेल की दुकान में लाखों का माल चलता है और तीन तीन चार चार महीने बाद पैसा जाता है, इसलिए यहाँ पे कैश डिस्काउंट का फंडा आपको समझना ज़रूरी है। मैं जीन्स का एक छोटा सा एग्जाम्पल ले रहा। अब मेरे फ्रेंड ने मुझे ऑफर दिया कि देख अगर तू मुझे हैंड टू हैंड अभी पैसे देता है तो मैं बीस रुपये तेरे और कम कर दूंगा, तीन सौ अस्सी दे दे बस तू मुझे। तो मेरे दिमाग में आ गया यार चार दिन बाद चार सौ देने पड़ेंगे, अब तीन सौ अस्सी तो मन्ने का पकड़ भाई तीन सौ अस्सी रुपये। तो देखो उसने मुझे बीस रुपये का लालच दे के अपने तीन सौ अस्सी रुपये रिकवर करा लिए, ठीक है ना। तो समझो ये तो चलो मैंने पाँच सौ रुपये के लिए एग्जाम्पल, मान लो मेरा होलसेल का काम है और मेरे पे कस्टमर आया दस लाख का माल लेने के लिए, ठीक है, दस लाख का माल लेके चला गया, पैसे कब देगा छः महीने बाद। मैं उसे लालच दे रहा कि भैया देख अभी दस दिन के अंदर अगर पेमेंट करता है तो पचास हज़ार की डिस्काउंट है। तो कस्टमर को लालच आ जाएगा यार पचास हज़ार कम देने पड़ेंगे। अब आप कहोगे जी दुकानदार को क्या फ़ायदा, बहुत फ़ायदा है। कस्टमर को जो दस लाख रुपए चार महीने बाद मिलने थे, कस्टमर को वे नौ लाख पचास हज़ार अभी मिल गए, तो चार महीने का ब्याज नहीं बच गया उसका। कस्ट दुकानदार को तब भी फ़ायदा है, समझे। तो ट्रेड डिस्काउंट का तो पर्पज़ होता है सेल बढ़ाना, कैश डिस्काउंट का पर्पज़ होता है पेमेंट निकलवाना टाइम पे। चलिए नेक्स्ट आ जाओ फिर बैड डेब्ट्स। नेक्स्ट हमारे पास अकाउंटिंग टर्म है हमारी बैड डेब्ट्स। बैड मतलब बुरा, डेब्ट मतलब पैसा, ऋण यानी कि, तो यानी कि भाई वो पैसा जो मर गया, मिला नहीं हमें, बैड डेट सिंपल सी भाषा में हम इसे कहते हैं डूबत ऋण, जो पैसा हमारा उधार हमारा डूब गया। तो bad debts is the amount owed to the business that is written off because it has become irrecoverable. यानी कि बैड डेब्ट्स वो पैसा है जो बिजनेस किसी को उधार देता है। देखो ओड वर्ड बार बार आ रहा है, इसका मतलब उधार लेना भी होता है देना भी। That is written off. Written off देखो नया वर्ड है, रिटर्न ऑफ का मीनिंग होता है जो हमने ये मान के कैंसिल कर दिया कि यार मिलने का नहीं अब तो यार, राइट ऑफ कर दिया उसे, because it has become irrecoverable. यानी कि कोई पैसा हमें लग रहा है भाई इसकी रिकवरी बिल्कुल नहीं होने की, ये पैसा इरिकवरेबल है, तो हमने उसे राइट ऑफ कर दिया, बुक, बुक के अंदर से काट दिया, खाता बही में से काट दिया, तो वो पैसा हो गया हमारा बैड डेट्स, भाई डूब गया पैसा, ये पैसा कस्टमर हमें नहीं देने का, सिंपल है बैड डेट्स। चलिए नेक्स्ट आता है फिर हमारे पास इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट को हम हिंदी में कहते हैं दिवालिया, यानी कि जिसका दिवाला निकल जाता हो, दिवाली नहीं दिवाला। दिवाले का मतलब होता है जब किसी पे देनदारी तो हो ज़्यादा और पैसा उसके पास है नहीं। मान लो बैंक से लोन उठा लिया पचास लाख का और घर बार बेच के उसके इकट्ठे हुए केवल बीस लाख, तो हालांकि ऐसा नहीं होता कि मान लो अगर मैं लोन ले रहा तो बैंक वाले पहले पूरी चेक चेकिंग करते हैं, लेकिन कभी-कभी हो जाता है ऐसा बिजनेस में। जैसे आप इसके बारे में पढ़ सकते हो, latest example Vijay Mallya, Kingfisher company का मालिक, ये लोग अपने खातों में गड़ गड़बड़ी करके मल प्रैक्टिस कर करके बढ़ा चढ़ा के दिखा दे चीज़ें अपनी।
कि दस लाख की बिल्डिंग है जी हमारी पचास लाख की, बैंक से उस बेस पर ले लेते हैं लोन, और जब लोन ये चुका नहीं पाते तो बैंक जब इनकी एसेट्स बेचेगा, संपत्ति बेचेगा, बैंक को पूरा पैसा मिलता नहीं, तो उस केस में उस बंदे का दिवाला निकल जा। बहुत बहुत सारी बातें हैं, पढ़ाई जाएंगे आपको, फिलहाल तो आप थोड़ा सा समझ लो। Insolvent is a person who is not in a position to pay its डेप्ट। इंसॉल्वेंट वो होता है यानी कि जो अपना पैसा चुकाने की पोजीशन में है ही नहीं, ठीक है ना, तो वो होता है कौन, इंसॉल्वेंट। रिबेट, रिबेट को भी हम डिस्काउंट ही, डिस्काउंट ही कहते हैं, लेकिन रिबेट हम देते क्यों हैं? देखो रिबेट उस केस में देते हैं, देखो डिस्काउंट तो आपने पीछे भी पढ़ी और एक ये भी डिस्काउंट, तो आप बोल लोगे सर फिर इसे हम डिस्काउंट क्यों नहीं कह रहे, इसे रिबेट क्यों बोल रहा? रिबेट हम देते हैं जब कोई डिफेक्टेड आइटम दुकानदार हमें दे रहा, लेकिन वो डिफेक्ट हमें पता नहीं चलने का। मान लो अगर आप किसी भी ब्रांडेड कंपनी के शूज़ वगैरह हैं जो दुकानों पर रखे रहते हैं, ओरिजिनल कॉपी ना देके हमें हमें जो है सेकंड हैंड, मतलब उस आप ये कह लो कि वो डिफेक्टेड पीस होता है। कंप्यूटर जो है कंपनी के उन उन्हें डिफेक्टेड पीस में डाल दें, लेकिन वो डिफेक्ट हम और आप पता नहीं कर पाने के, बहुत माइनर सा डिफेक्ट होता है। टी शर्ट लिया हुआ ब्रांडेड, मान लो कोई धागा निकल रहा है एक माइनर सा, तो कंपनी की तरफ से तो वो आइटम डिफेक्टेड है, क्योंकि कंपनी अपने ब्रांड के साथ क्या नाम की खिलवाड़ नहीं कर सकती, वो तो कस्टमर को बिल्कुल अच्छी क्वालिटी की चीज़ देगी। तो दुकानदार जो है ये कंपनी से वो माल सस्ते दाम पर लिया बैठा गए, और आपको वही टी शर्ट जो मान लो चौदह सौ रुपये की है, पंद्रह सौ की है, आपको ब्रांडेड बोल के वो कह देते हैं कि भैया हम तो ये जो है सस्ते में निकाल रहे, लो पकड़ो हज़ार रुपये में। तो मान लो पंद्रह सौ के आइटम हज़ार में दे रहे, पाँच सौ रुपये डिस्काउंट क्यों, तो वो रिबेट होगी वहाँ पे। तो ध्यान रखना, ठीक है ना। बाकी मैं इसमें यहाँ पे आपको पढ़ा के दिखा देता हूँ। It is reduction of price allowed by the seller, ये द है यहाँ पे, the seller of goods after the goods have been sold, या तो माल को बेचने के बाद, ठीक है ना, या माल को बेचते समय। और देखो इसने कहा भी rebate is offered and allowed on sale complete in the past, यानी कि रिबेट हम कब देंगे, या तो पास्ट में कोई सेल आपने कर ली हो, ठीक है ना, या जब माल बेचा जाना हो तब हम उन्हें रिबेट दे रहे। तो ध्यान रखना कि रिबेट एक तो मैंने आपको डिफेक्टेड वाला बता दिया ना, या मान लो आप कोई सामान खरीद के ले गए और वो सामान जो है पुअर क्वालिटी का निकल गया, घटिया क्वालिटी का निकल गया, तो दुकानदार आपको लालच दे रहा कि भैया चलो आप ज़्यादा नहीं तो ये पैसे दे दो मुझे, है ना। भाई मान लो होल सेल में हम बहुत सारे सामान ले खरीद के, पेमेंट जाना छः महीने बाद उसका। अब जब वो सामान हमने कस्टमर को हम खोल के दिखा रहे थे तो हमें पता लगा भाई सामान में तो डिफेक्ट है, इसमें अच्छी क्वालिटी नहीं है इसकी। तो हमने फ़ोन किया उसे कि भाई देख भाई सामान तेरा ऐसा निकला, वो कह रहा भैया छोड़ दो आप जो है इसके पैसे हमें इतने दे दो, तो वो होते रिबेट।
चलिए नेक्स्ट है फिर हमारे पास एक्सपेंस। एक्सपेंस मैंने खर्चा होता है। Expense is the cost incurred for generating revenue. भाई ध्यान रखना, एक्सपेंस वो होता है जो रिवेन्यू जनरेट करने में आपने खर्च कर दिया। जैसे अगर हम बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में हम अपने वर्करों को सैलरी देंगे, बिजली का बिल भी देंगे, इंश्योरेंस भी कराएंगे, स्टेशनरी भी लगेगी, तो ये सब हमारे खर्चे क्यों हो रहे हैं? क्योंकि हम वहाँ से पैसा कमा रहे हैं। तो जहाँ से भी आप रिवेन्यू जनरेट करोगे वहाँ जो पैसा आप लगाओगे वो क्या हो गया, आपकी एक्सपेंस होगा। जैसे आपने सैलरी दी, वेजेस दी, रेंट किराया वगैरह दे रहे हैं आप सब एक्सेट्रा, है ना। उसके बाद है हमारे पास प्रॉफिट। प्रॉफिट मीन्स है इनकम है वही है, ठीक कर लेना। कभी आपको सर क्या लिख रखा है, ये इनकम वर्ड है ये। Profit means income earn by the business from its operating activity. देखो ऑपरेटिंग वर्ड आया, इसका मीनिंग होता है बिजनेस को चलाने से। तो भाई बिजनेस को चलाने से जो भी पैसा आप कमाओगे वो होता है प्रॉफिट। पीछे मैंने बताया था गेन नहीं होगा वो, गेन तो बिजनेस के अलावा जो पैसा आप, जो प्रॉफिट आपको होगा वो गेन बोला जाएगा, ठीक है ना। लेकिन बिजनेस में जो पैसा कमाओगे वो प्रॉफिट बोला जाएगा। चलिए ये थोड़ी सी तीन चार टर्म ऊपर नीचे हो गई। सेल पीछे आपको मैं पढ़ा चुका। उसके बाद है सेल्स रिटर्न, बिका हुआ माल जब कस्टमर हमें वापस कर देगा, बस वही क्या होगी, सेल्स रिटर्न, सिंपल है। तो इसने कहा goods sold when return by the purchaser are termed as sales return, यानी कि गुड्स जो हमने अपने परचेजर को सेल किया था वो वापस करेगा तो बस वो क्या होगी, सेल्स रिटर्न होगी। उसके बाद है गुड्स हम किसे कहते हैं, माल को। Goods are the physical item of trade that are purchase to be sold, यानी कि गुड्स फिजिकल आइटम है जिस पे हम ट्रेड कर रहे हैं। फिजिकल मतलब जिसका एग्जिस्टेंस है, जो चीज़ हमें दिखाई देगी वो फिजिकली है, जो चीज़ नहीं दिखाई देगी वो फिजिकली नहीं है। तो गुड्स के लिए क्या आगा कि गुड्स तो वही होगा जो फिजिकल आइटम होगा। तो goods are the physical item of trade that are purchase to be sold, यानी कि जो हमने बेचने के लिए ख़रीदा हो और जो अपने आप में एक फिजिकल आइटम हो वो होता है गुड्स। फिर एक नया वर्ड, नया तो कह नहीं सकते, एक वर्ड आया स्टॉक। इसका जो नया वर्ड है वो होता है इन्वेंट्री। स्पेलिंग स्क्रीन पे लिखी नहीं जाएगी, मैं फिर भी लिख के दिखा देता हूँ यहाँ पे। Inventory, I N V E N T O R Y, inventory, stock ही बोलते हैं। तो देख लिए, पढ़ लेते हैं इसे क्या होता है। स्टॉक इज ए टेंजिबल, एक और वर्ड आया टेंजिबल। टेंजिबल का मीनिंग होता है जिसे हम देख सकते हैं, दृश्यनीय, देखी जा सकने वाली। तो स्टॉक कैसी एसेट्स है, stock is a tangible assets held by an enterprise for the purpose of sale in the ordinary course of business.
तो यानी कि स्टॉक क्या चीज़ है? स्टॉक हमारी एक टेंजिबल एसेट्स है जिसे हम बिजनेस में हेल्ड करते हैं ताकि हम उसे बेच सकें। स्टॉक वही तो होगा भाई, है ना। और for the purpose of using it in the production of goods, या स्टॉक वो है कि जिसका यूज़ हम गुड्स का प्रोडक्शन करने में भी यूज़ में ला रहे हैं। तो स्टॉक एक तो टेंजिबल एसेट्स है, मेन पॉइंट है ना। एक हम इसे हेल्ड होल्ड करके रखना, यानी कि हेल्ड रोक रोक कर रखते हैं किस काम के लिए, ताकि हम इसे बेच सकें। कब बेचें? अपने बिजनेस में, या हम इसे प्रोडक्शन करने में भी यूज़ कर सकते हैं। और देखो इसके दो टाइप है, अगर आपको नीचे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा हो, ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग। साल के शुरू में जो माल हमारे पास बचेगा वो होता है ओपनिंग स्टॉक, और साल के एंड में जो माल बिना बिका रह जाएगा वो होता है हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक। तो I hope आपको सारी अकाउंटिंग टर्म्स अच्छे से समझ में आ गई होंगी। कोशिश तो काफ़ी की समझाने की, है ना। ऑनलाइन क्लास में बेटा थोड़ी सी यही प्रॉब्लम रहती है कि फेस टू फेस तो हम लोग जो है बच्चों को पढ़ा भी देते हैं, समझा भी देते हैं, लेकिन यहाँ पे हम आपके रेस्पॉन्स का पता नहीं चल पा रहा ना कि आपको क्या चीज़ रिपीट करानी क्या नहीं। तो फिलहाल इस वीडियो के थ्रू हमने बहुत कोशिश किया आपको थ्योरी समझाने की। स्टार्टिंग के आपके सात आठ चैप्टर ऐसे ही पकाने वाले चलेंगे, इसलिए कृपया थ्योरी पर ध्यान देते रहें। उसके बाद हम आपके न्यूमेरिकल स्टार्ट करा देंगे। चलिए फिर नेक्स्ट मिलते हैं आपके थर्सडे में। Okay, bye bye.